गाइस अपने C++ कोर्स में काफ़ी चीज़ें हम लोगों ने देख ली हैं और हम इतने आगे आ चुके हैं अभी कि हम लोगों ने फाइल्स के बेसिक्स देख लिए और फाइल्स कभी भी किसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में सबसे काइंड ऑफ एंड में पढ़ाई जाती हैं, बट अभी भी काफ़ी कुछ C++ में रह गया है और वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। लेकिन अभी फाइल्स के साथ किस तरह काम करना है और ये फाइल्स C++ में कैसे काम करती हैं ये थोड़ा सा देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, एक tut sixty dot C P P बना लूँगा और tut sixty dot C P P। और मैं यहाँ पर आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, मेरी ये जो playlist है C++ tutorials वाली, इसमें बहुत कम शेयर्स हैं, इनफैक्ट सबसे कम शेयर्स इसी playlist में है। तो अगर आपको लगता है कि ये playlist हेल्पफुल है तो काइंडली प्लीज़ इस playlist को शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ फेसबुक वगैरह पे, that would mean a lot to me. आगे बढ़ता हूँ यहाँ पर और फाइल्स की बात करता हूँ कि C++ में फ़ाइल किस तरह से आप लोग यूज़ कर सकते हो। तो देखो, C++ एक Object Oriented Programming लैंग्वेज है, जैसे कि हम सभी लोग जानते हैं। तो C++ के अंदर जब भी हमको फाइल्स के साथ रीड राइट करना होगा, यानी कि फाइल्स के साथ खेलना होगा, तो हम लोग क्या करेंगे, कुछ क्लासेस यूज़ करेंगे जो कि हमको ऑलरेडी C++ प्रदान कराता है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि ये जो फाइल्स हैं, सॉरी ये जो क्लासेस हैं, ये हमको मिलेंगी fstream dot h में, यानी कि hash include fstream dot h आप इस तरह से लगाओगे और इसको रन करोगे तो यहाँ पर fstream dot h में, इनफैक्ट fstream मुझे लिखना पड़ेगा, सॉरी not h, तो हैश include fstream के अंदर आप लोगों को ये मिलेंगी। और जिस तरह से हमने ifstream को इंक्लूड किया है उसी तरह से fstream को इंक्लूड किया है, और हैश include fstream करने के बाद आपको ये क्लासेस मिल जाएंगी। अब ये क्लासेस कौन सी हैं जो कि आपको फाइल की इनपुट आउटपुट स्ट्रीम्स के साथ काम करने में मदद करती हैं, उनकी मैं बात कर लेता हूँ। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ the useful classes for working with files in C++ are। तो सबसे पहले तो क्या होती है, एक fstreambase क्लास होती है, ठीक है। फिर एक होती है ifstream, I for input और fstream, ठीक है। और एक और क्लास होती है ofstream। और इन तीनों से जो है हम लोग pretty much file I/O C++ के अंदर कर पाते हैं, ठीक है। तो fstreambase क्लास जो होती है, जैसे कि इसके नाम में बेस है, ये एक बेस क्लास होती है, और जो ifstream होती है वो डिराइव्ड होती है इससे। मैं लिख देता हूँ यहाँ पर, ये fstreambase से डिराइव्ड होती है। और जैसे कि आप लोगों ने बिल्कुल सही गेस किया होगा, ये ofstream जो है वो भी डिराइव की जाती है fstreambase से, ठीक है। तो ifstream, ofstream बोलते हैं इसको, और ये दोनों डिराइव की जाती हैं fstreambase से। लेकिन आप कहोगे यार ये क्या थ्योरी बता दी, क्या करूँ इसका मैं, fstreambase का, ifstream का, ofstream का, क्या मतलब ये है क्या, मतलब आपको शुरू में देख के ऐसा लगेगा कि मतलब हाँ तो क्या, मतलब सो व्हाट, ठीक है। तो सो व्हाट का जवाब ही इस वीडियो में देता हूँ आप लोगों को। तो सो व्हाट का जवाब ये है कि मैं इसकी मदद से फाइल को रीड राइट कर सकता हूँ। तो यहाँ पर मैं थोड़ी सी थ्योरी और लिखूँगा और मैं यहाँ पर लिखूंगा in order to work with files in C plus plus. तो C plus plus में अगर आप लोग फाइल्स के साथ वर्क करना चाहते हैं तो आपके पास यहाँ पर दो तरीके होते हैं। आप उनको सबसे पहले you will have to open it, ये लिख देता हूँ, there are two ways to open a file. अब और भी बहुत सारे तरीके हैं but primarily there are two ways, ठीक है। तो there are two ways to open a file. Number one जो तरीका है वो है यूजिंग द कंस्ट्रक्टर। अब किसका कंस्ट्रक्टर, कौन सा कंस्ट्रक्टर, क्या कंस्ट्रक्टर, ये मैं आगे बताऊंगा। और using the member function open, ठीक है, ऑफ द क्लास। कौन सी क्लास? अरे जिसका ऑब्जेक्ट बनाएंगे वो क्लास। किसका ऑब्जेक्ट बनाएंगे? अरे ये क्लासेस का ऑब्जेक्ट बनाएंगे, अभी आगे सब कुछ बताऊंगा। अब ये देख के कई लोग ये बोलेंगे कि यार ये क्या कर दिया यार, इतना अच्छा चल रहा था कोर्स, इतनी सारी थियोरी। तो थोड़ा सा मुझे टाइम दो, मैं यहाँ पर आप लोगों को ये समझाने के लिए आया हूँ। और मुझे पता है कि आप इस वीडियो पे इसीलिए आए हो क्योंकि आपको समझना है ये और आसान भाषा में समझना है, तो ये मेरी जिम्मेदारी है आप लोगों को आसान भाषा में समझाऊँ। तो ये जो क्लासेस हैं C plus plus के अंदर, इनके नाम खतरनाक हैं सब। एफ स्ट्रीम बेस एक खतरनाक नाम, ifstream एक खतरनाक नाम, ofstream एक खतरनाक नाम, एफ स्ट्रीम एक खतरनाक नाम, लेकिन इसको चेप दो ऐसे के ऐसे ही अभी, ठीक है। जैसे I/O स्ट्रीम को चेपा ना, कॉपी पेस्ट किया ना, उसी तरह एफ स्ट्रीम को भी कॉपी पेस्ट कर दो। अब यहाँ पर आपको ऑटोमेटिकली ये तीन क्लासेस मिल जाती हैं इस हेडर फाइल की मदद से। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, आप लोगों को डेमोन्स्ट्रेट करूँगा। यहाँ पर लिखता हूँ ओपनिंग फाइल्स यूजिंग कंस्ट्रक्टर। अब आप कहोगे किसका कंस्ट्रक्टर? तो सबसे पहले अगर मुझे एक फ़ाइल को खोलना है आउटपुट के लिए, अब मैं यहाँ पर एक सैम्पल फाइल बना देता हूँ। मैं यहाँ पर लिख दूंगा sample sixty dot T X T, क्योंकि ये ट्यूटोरियल 60 है। और मैं लिखता हूँ this is a sample file for tutorial 60 in C tutorial, ठीक है। This is a sample file for tutorial 60 in a C tutorial, in C plus plus tutorial. Okay, so चलो बढ़िया, ये करा मैंने। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि कंस्ट्रक्टर से इसको खोलने के लिए एक ओ एफ स्ट्रीम का ऑब्जेक्ट बनाऊंगा और उसका नाम मैं लिख दूंगा आउट, ठीक है। और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, मैं कहूँगा कि जो आउट ऑब्जेक्ट मैं बना रहा हूँ वो खोले sample sixty dot T X T को। अब इतना अगर मैं रन करूँ इसको देख के तो आप देखो कोई एरर नहीं आया, ये कंपाइल एंड रन हो गया। तो मैंने यहाँ पर किया क्या, ये ofstream क्या है तो हमने अभी तक देखा नहीं। ofstream एक क्लास है जो कि हमें मिली है इसकी सहायता से। हमने बोला एफ स्ट्रीम देवता, एफ स्ट्रीम देवता हमें एक ऐसी क्लास दे दो जिसकी मदद से हम फाइल में आउटपुट कर पाएँ। तो ये जो मैंने अभी यहाँ पर ofstream का ऑब्जेक्ट बनाया है ये मुझे मदद करेगा sample sixty dot T X T में राइट करने के लिए। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ राइट ऑपरेशन, लेकिन मैं क्या चीज़ राइट करूँगा, ठीक है, मैं आपको बताता हूँ मैं क्या राइट करूँगा। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ string S T is equal to Harry भाई, ठीक है, और यहाँ पर sample sixty dot T X T है, ये मैं कर देता हूँ खाली और इसको सेव कर देता हूँ, ठीक है, जैसे कि आपने देखा अभी। अब string S T is equal to Harry भाई मैंने लिखा। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं कहूँगा आउट में लिख दो एस टी, ठीक है, बस इतना करूँगा। और मैं इस प्रोग्राम को जैसे ही रन करूँगा, देखो सैम्पल सिक्सटी में अभी कुछ नहीं है, और मैं इसको जैसे ही रन करूँगा और यहाँ पर ये कह रहा है out was not declared in the scope, तो यहाँ पर एक प्रॉब्लम आ गई है मेरी। ये क्या कह रहा है कि राइट ऑपरेशन एक्सपेक्टेड कॉमा और सेमी कॉलन, ये कहाँ पर, ओके, तो यहाँ पर प्रॉब्लम आ रही है, मैंने सेमी कॉलन नहीं लगाया, okay, no issues, no issues. और मैंने ये प्रोग्राम जैसे ही रन किया तो देखो यहाँ पर हैरी भाई राइट हो गया है। तो अब आप लोगों को पता है कि आप फाइल में राइट कैसे कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको एक दूसरा प्रोग्राम बनाना है और मान लो sample sixty B dot T X T मेरी एक फाइल है, sample sixty B dot T X T, और मैं यहाँ पर लिखता हूँ कि this is coming from a file, मान लो ऐसे मैंने लिखा, और मुझे मान लो इसको रीड करना है, तो मैं रीड कैसे करूँगा? तो ये तो opening files using constructor and reading it हो गया। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इसको कर दूंगा कमेंट आउट, और यहाँ पर लिख रहा हूँ मैं opening files using constructor and writing to it, और यहाँ पर मैं sixty B dot T X T लिख देता हूँ and reading it, sorry and writing it था ये, आई एम वेरी सॉरी, और यहाँ पर रीडिंग फ्रॉम इट या फिर रीडिंग इट, ये मैंने राइट किया था, अब यहाँ पर ये रीड ऑपरेशन होगा। मैं यहाँ पर क्या करूँगा, एक स्ट्रिंग राइट कर दूंगा, दिस सॉरी रीड कर रहा हूँ मैं यहाँ पर, तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, लिखूंगा इसको सबसे पहले इन बना देता हूँ, ये नाम आप कुछ भी चूज़ कर सकते हो, और मैं यहाँ पर लिखूंगा इसको कि इन को ले आओ एस टी टू में, जहाँ पर एस टी टू एक स्ट्रिंग है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एक स्ट्रिंग बना दूंगा एस टी टू, और मैं कहूँगा कि जो भी कंटेंट है इस फाइल के वो मेरे एस टी टू के अंदर आ जाएँ, ठीक है। तो मैं इसको अगर रन करूँ अभी, और यहाँ पर देखो मैंने इन एस टी टू किया, अब यहाँ पर क्या है, कुछ प्रॉब्लम आ गई है, वो मैं देखता हूँ क्या प्रॉब्लम आई है। यहाँ पर ये कह रहा है कि ओ एफ स्ट्रीम का आपने बनाया ऑब्जेक्ट, आपको I F stream का बनाना चाहिए था, और यहाँ पर ये दिक्कत आ रही है। तो अभी मैं थोड़े एंटर मार देता हूँ और इसको रन करके ये देखता हूँ कि मेरा प्रोग्राम सक्सेसफुली कंपाइल हो रहा है कि नहीं। तो हाँ, मेरा प्रोग्राम सक्सेसफुली कंपाइल हो रहा है। इसका मतलब मैं एस टी टू को सी आउट कर सकता हूँ और मुझे ये जो sample sixty B dot T X T के कंटेंट है वो मिल जाएंगे। लेकिन आपने एक बात देखी, यहाँ पर एक बात देखी, सिर्फ दिस आया, पूरा कंटेंट नहीं आया। और आप लोग सोचोगे कि सिर्फ दिस क्यों आया? तो जब भी हम यहाँ पर एक I F stream के ऑब्जेक्ट को यूज़ करते हैं तब होता क्या है कि हम लोग जो स्पेसेस हैं और न्यू लाइन्स हैं वो नहीं आती हैं। यानी कि अगर मैं इसको दिस के बाद एंटर भी मार दूं और इसके बाद मैं इसको रीड करने की कोशिश करूं इस प्रोग्राम से, तो मुझे सिर्फ दिस ही मिलेगा, ठीक है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, यानी कि अगर आप चाहते हो एक पूरी लाइन को रीड करने के लिए, तो आप एक गेट लाइन फंक्शन का यूज़ कर सकते हो। और उसको आपको क्या क्या देना पड़ता है, मैं इसको यहाँ से हटाऊँगा, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ गेट लाइन और आपको एक इन स्ट्रीम ऑब्जेक्ट देना पड़ेगा उसको, यानी I F stream object देना पड़ेगा उसको, और उसी के साथ साथ आपको वो स्ट्रिंग देनी पड़ेगी जिसमें आप लेना चाहते हो वो पूरी लाइन। तो एस टी टू के अंदर लेना चाहता हूँ मैं एज अ स्ट्रिंग पूरी लाइन। तो मैं अगर इसके बाद सी आउट करूँगा एस टी टू को, उप्स मैंने सेलेक्ट करके रन कर दिया, मुझे बिना सेलेक्ट किए रन करना है, तो यहाँ पर सिर्फ दिस आ रहा है क्योंकि ये एक लाइन को रीड कर रहा है। अब अगर इसी को मैं वापस से रन कर दूँ गेट लाइन को, तो ये क्या करेगा, दूसरी लाइन को एस टी टू में ले लेगा और दूसरी लाइन आ जाएगी। तो मैं जितनी बार गेट लाइन को रन करता जाऊँगा मुझे अगली लाइन मिलती चली जाएगी, मिलती चली जाएगी, मिलती ही चली जाएगी, ठीक है। तो मैं यहाँ पर अगर इसको ऐसे कर दूँ वापस, this is coming from a file, तो यहाँ पर क्या करूँगा मैं, इसको सेव कर देता हूँ और यहाँ पर मुझे this is coming from a file पूरा एक स्ट्रिंग में मिल जाएगा। तो ये एक बहुत ही सिंपल तरीका है एक फ़ाइल को रीड करने का और राइट करने का। और मैं आप लोगों को एक बात बहुत ईमानदारी से बताता हूँ कि इतने से आपका काम चल जाना है फाइल I/O का। आप जो भी प्रोग्राम लिखें इतने से मोस्टली आपका काम चल ही जाएगा, ठीक है। तो इसके बाद जो हम चीज़ें देखने वाले हैं वो भी इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन और वो क्यों इंपॉर्टेंट है, अगर किसी ने मान लो आप लोगों को पकड़ा दिया कोई एक प्रोग्राम जिसकी मदद से वो कह रहा है कि भाई ये मैंने ऐसे ऐसे रीड करी है फाइल, मैंने ऐसे ऐसे इस फाइल में राइट किया है, तो वो समझना भी तो आपको ज़रूरी है। अगर किसी ने मान लो कोई दूसरा तरीका जो मैं आपको भी बताऊंगा फाइल्स को रीड राइट करने का वो इस्तेमाल कर दिया, तब तो आपको वहाँ पर आना चाहिए ना, आपको पता चलना चाहिए कि यार ये कैसे हुआ है। तो इस तरह से जो है आप लोग ये यूज़ कर सकते हो। अब देखो यहाँ पर अगर मैं ऑफ स्ट्रीम यूज़ करूँ, ठीक है, यहाँ पर आउट करूँ एस टी को, अब मैं एक चीज़ आप लोगों को दिखाता हूँ। ये हैरी भाई मैंने यहाँ पर लिखा था, ठीक है, और मैंने इसको आउटपुट किया था यहाँ पर, ठीक है। तो मैं इसको हटा देता हूँ, अभी कमेंट आउट कर देता हूँ। तो sample sixty dot T X T के अंदर मैंने यहाँ पर क्या किया था, हैरी भाई को प्रिंट किया था। और यहाँ पर जो ओ एफ स्ट्रीम है वो पूरी की पूरी स्ट्रिंग को यहाँ पर पुट कर देता है, जैसे कि सी आउट काम करता है, कुछ ऐसे आप समझ सकते हो। और यहाँ पर ये सी इन के जैसे काम करेगा जो इन है, तो मैंने इसीलिए इनका नाम आउट और इन रखा है, और आप लोग इन ऑब्जेक्ट्स का नाम कुछ भी रख सकते हो। और मैं आप लोगों को बस ये बताना चाहता हूँ कि ये प्रोग्राम जो है जितना मैंने यहाँ पर बनाया है उतना आप लोगों के लिए इनफ होगा फाइल्स को रीड राइट करने के लिए। ये वीडियो मैंने जो बनाया है वो आपका फाइल I/O का इतना काम चला जाएगा कि आप अगर कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग कर रहे हो या फिर कोई प्रोग्राम्स वगैरह लिख रहे हो तो दिक्कत नहीं आएगी आपको, ठीक है। तो इसीलिए मैंने यहाँ पर जो है इसको एक ही प्रोग्राम में, एक ही वीडियो में मैंने पैक कर दिया कि किस तरह से फाइल में इनपुट लेते हैं, आउटपुट लेते हैं। I hope कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा कैसे लेना है ये सब, कैसे काम करना है फाइल्स के साथ। और उसी के साथ साथ आपने ये playlist भी एक्सेस कर ली होगी। आगे मैं आप लोगों को और बताऊंगा थोड़ा फाइल्स के बारे में, but I think this is enough, ये काफ़ी है हमारे लिए अगर आप लोग एक फ़ाइल को रीड या राइट करना चाहते हैं। अब यहाँ पर मैं आगे आप लोगों से कुछ और एंड ऑफ फाइल के बारे में बात करूँगा कि एंड ऑफ फाइल क्या होता है। वो आप लोगों को थोड़ा सा जो कॉन्सेप्ट है वो देखना पड़ेगा ध्यान से। बट अगेन यहाँ पर इतना जो है वो काफ़ी है। फाइल पॉइंटर के बारे में और वो सब चीज़ें भी आप लोग अगर जानें तो बहुत अच्छा रहेगा। तो आगे इसकी बात करेंगे सबकी और C++ का यूज़ कोर्स जो है कंप्लीशन तक लेके जाएंगे। बस मैं आप लोगों से ये बोलूँगा कि अगर आप लोगों ने playlist शेयर नहीं करी है तो प्लीज़ कर देना शेयर, क्योंकि अगर आप लोग शेयर करोगे तो मैं ये जो वीडियोस बना रहा हूँ वो बहुत सारे लोगों तक पहुँचेंगे। सिंपल सी बात है और आप ये सब समझते हो। तो बस एक रिक्वेस्ट है मेरी आप लोगों से यार, अगर हो सके तो अपने व्हाट्सएप ग्रुप में दोस्तों के, जो स्कूल कॉलेज आपका ग्रुप है, या फिर अगर आप लोग किसी कंपनी में काम करते हो तो वहाँ आपका कोई, कोई ग्रुप होगा, उसमें अगर आप डालोगे तो मुझे काफ़ी हेल्प मिलेगी इस तरह के फ्री, फ्री वीडियोस आप लोगों के लिए लाने में। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना और इस playlist को यहाँ क्लिक करके, यहाँ क्लिक करके जो है बुकमार्क करना या क्लिक करके पेस्ट करना। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.